मुसा वादा विर्मनी सिंखा पदंसमादियानी जैभीम नमो बुद्धाय, संविधन वी दा पिपल समर्षंग ने आप सभी का स्वागत है वी दा पिपल समर्षंग है क्या यह एक परिवार के रूप में हम लोग जुड़ रहे हैं हमारा काम जो है अपने बिख्रे हुए लोगों को एक सूत्र में पिरोना, उनको एक जगह एकठा करना, जिससे हमारी ताकत बढ़े, हमारी उपस्तिती समाज में दर्ज हो पाए, और कोई हम पर अत्याचार नहीं करने पाए, ये ST, SC और OBC का एक बड़ा परिवार है, और हम लोग Payback to Society के लिए वचनबद हैं, बाबा साहब के कथन के अनुसार हम Payback to Society करेंगे, और एक प्रबुद्ध भारत बनाने की दिशा में एक संग परिवार के रूप में एजिट होने और लोगों को जोडने का काम करते हैं, हम अपने शोसित और स्वंचित समाज की दशा और दिशा को सुधार कर, उन्हें मुखी धारा में जोडने के लिए संकर्फ बड़ हैं, हमारे समाज पर जो अत्याचार हो रहे हैं, वो क्यों हो रहे हैं, कितने अमानवी व्यवार हमारे साथ में किया जाता है, तो क्यों हो ऐसा क्यों हो पा रहा है, इसका सीधा सा मतलब है कि हम लोग एक जूट नहीं हैं, हम लोग छिन भी नहीं हैं, हम एक साथ मिलकर नहीं काम करना चाहतें, मिलकर रहना नहीं चाहतें, देखें, हमारे जो ये भारत है, ये हमारा देश है, और ये बहुत उन्नत देश था, यहां की संस्कृति, यहां की विरासत बहुत उन्नत थी, क्योंकि जब हम एक संग के रूप में थे, हम परसपर एक दूसरे का समान करते थे, एक दूसरे की मदद करते थे, और एक दूसरे कि छिडिया कब था ये भो мира नी में इस पान日 निGU कुझ में शागती है और हम बिल्कुल लाचार से होकर रहे गए, दोस्तों जैसा समुद्र है, समुद्र में अथा जलराशी होती है, बहुत पानी होता है और उसकी ताकत आप सब जानते हैं, वो किसी भी चीज़ को मट्यामेट करने के लिए बिल्कुल सक्षम होता है, लेकिन उसमें एक और विश साथ नहीं रखता, उसको बाहर फिकता रहता है, यह उसकी अपनी ताकत होती है, कोई कचरा उसमें टिक नहीं सकता, इसलिए हमें जो है, एक समुद्र के रूप में विक्सित होना है, उस तरह से नहीं, मान लीजए जिए एक समुद्र का पानी है, उसको आप छोटी-चोट बरतनों में अगर आप उसको रखती है, तो वो बिल्कुल निश्क्री हो जाता है, शक्तिहीन हो जाता है, उसके अपनी कोई ताकत नहीं होती, समुद्र के पानी को कोई पीना भी नहीं चाहता, तो दोस्तों यही हमारा कॉंसेप्ट है, कि हम इतने बटे हुए हैं, कि हम ब बड़े समुद्र के रूप में विक्सित होना है, दोस्तों जब बारिश होती है, जब बारिश की शुरुआत होती है, तो क्या होता है, कि उसकी दो चार बुंदे जमीन पर गिरती हैं, और वो सूख जाती है, उनका कोई आस्तित नहीं होता, लेकिन एक साथ जब पूरी ब बहा ले जाने की ताकत रखता है, तो हमें जो है, वो एक सहलाब लाना है, एक वैचारी क्रांती लानी हमें अपने एक जूट होना क्यों होना है, हमें एक दूसरे का विचार चाहिए, हमें एक दूसरे की सहायता चाहिए, और हमें से कोई भी संपूर नहीं होता, हर आदमी में कोई कमी होती है अगर दस कमी भी होती है तो मेरा मानना उसमें कोई दो अच्छाई भी होती है हमें उन अच्छाईयों को ग्रहन करना है हमें समुदर के पानी को जैसे तरह से कच्रे को फेंक देता है उसकी बुराईयों को अपने आपस के लोगों की बुराईयों को दूर है यह उसका आपना ब्यक्तिगत को किन किन विचारों के साथ जीता है लेकिन उसके शकारातमत में विचारों को इकटा करके हमें एक परिवार के रूप में बनना है बढ़ना है और जीतना है दोस्तों जो बढ़ता है वो जो है जो जुड़ता है वही बढ़ता है और जो बढ़ता है वो जीतता है हमें जुड़ना है क्योंकि हमें जीतना है हमें जीतना है क्योंकि हमें जिन्दा रहना है दोस्तों हमारे आस्त ये कितना बुरा हो रहा है हम लोगों के साथ में हैं लोगों की मर्शा आप खुले हम बता रहे हैं कि आप हमारा नरसंगार करने को आतु रहें दोस्तों अब एक कठा हो जाओ प्लीज अब कुछ भी हमारे पास नहीं बचा है हमारे पास कोने के लिए और कुछ नहीं है अब एक चारा है कि हम लोग एक जगह एक अठा हो जाए एक बड़े परिवार के रूप में अपनी छोटी-छोटी जो शंकाओं को अलग रखे अपने मन के जो एगोज हैं उनको छोड़के एक परिवार के रूप में हम लिकसे तो हम जरूर जुडेंगे और हम जब जुडेंगे हम जितेंगे भी, हम लोगों को जोडेंगे तब जीतेंगे भी और हमें जीतने की जिद है हमें जिन्दा रहने की जिद है यही हमारा कॉंसेब्ट है इसको आप किसे भी तरह ऐसा समझ लिए यह तो एक प्रकरती का नियम है कि जो चीज़ जोड़ती है वो बढ़ती है और जो बढ़ती है वो शक्तिशाली होती है बस इतना ही मुझे कहना है थैंक यू जै बिम्नमो बुद्धाय जै सम्मिधान से बहुत सादवाब आप मैं सादवाब करूबदान के वो बहुत बहुत सादवाब आप पुरअक्साहाब को बहुत बहुत अच्छा संदर कर सक्थीया रहा है झाल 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 या महापुर्सोका है उन्ही की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पुझी आपकी है धन्यवाद तंसरेन गच्छामू तंसरेन गच्छामू संगं सरनं गच्छामू तंसरेन पी बुधं सरनं गच्छामू तंसरेन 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 गच्छामू ततियम पी सन्दम सर्णम कच्छामी, ततियम पी बुद्धम सर्णम कच्छामी, ततियम पी धमम सर्णम कच्छामी, ताथियं पी नम्मं सर्नं कर्चामी साथू, साथू